प्यारे बच्चों, आज क्लास इलेवेंथ का सेकेंड सिटिंग में जो समाजशास्त्र का एग्जाम हुआ उसी का आंसर मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। वीडियो लंबा हो सकता है। आपसे रिक्वेस्ट है कि अपने चैनल Economics+ पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और समाजशास्त्र के बच्चों तक यह वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि वे भी अपना मिलान कर लें। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। अति लघुत्तरीय प्रश्न में पहला क्वेश्चन था आपका, ग्रामीण समुदाय क्या है? तो ग्रामीण समुदाय का है, साधारण शब्दों में यह कहा जा सकता है कि ग्रामीण समुदाय लोगों का एक अस्थायी समूह होता है। इस समूह के सदस्य एक निश्चित भूभाग में निवास करते हैं। ये कृषि के साथ साथ पशुपालन का कार्य भी करते हैं। साथ साथ रहने के कारण इन लोगों में हम की भावना उत्पन्न हो जाती है। संस्था क्या है? तो मानव के कुछ समान हित तथा कुछ विशेष हित होते हैं। समान हितों की पूर्ति के लिए बनाए गए संगठनों को समुदाय कहते हैं। विशेष हितों की पूर्ति के लिए बनाए गए संगठनों को समिति कहते हैं। इन विशेष उद्देश्यों या हितों को कार्य रूप में परिणित करने के लिए जो साधन, तौर तरीकों, विधियां, प्रणालियां आदि उपयोग में लाई जाती है उन्हें संस्थाएं कहा जाता है। वेबलिन के अनुसार संस्थाएं सामान्य जनता में पाई जाने वाली विचार करने की स्थिर आदतें हैं। अगला क्वेश्चन था, आदर्श नियम क्या है? तो आदर्श नियम उपयोगितावाद, कांटियन और उपयोगितावादी औपचारिक सिद्धांत के नियम है जो नैतिक प्रणाली की नींव विकसित करने का ब्रिटिश अमेरिका का प्रयास हो रहा है। जैसे आंदोलन समानकरण स्वीकार करता है जो ऐतिहासिक रूप से कांट के विचारों पर निर्भर है। ब्रिटिश अमेरिका भी ऐसे ही आदर्श नियम बनाने का प्रयास कर रहा है। समूह क्या है? तो जब दो या दो से अधिक व्यक्ति समान हितों के लिए परस्पर संबंध स्थापित करते हैं तथा एक दूसरे को प्रभावित करते हैं तो एक समूह का निर्माण होता है जिसे समूह कहा जाता है। संस्कृतिकरण क्या है? तो संस्कृतिकरण वह अवधारणा है जिसमें कोई व्यक्ति या समूह विचार, मूल्य, रीति रिवाज, धर्म, दर्शन, प्रथा एवं व्यवहार को अपनाता है। एक अन्य अर्थ में यह भारत में देखा जाने वाला एक विशेष सामाजिक परिवर्तन है जिसमें जाति व्यवस्था में निचले पायदान पर स्थित जातियां एवं जनजातियां ऊंचा उठने का प्रयास करती है। छठा है, पितृसत्ता क्या है? तो पितृसत्ता एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था है जिसमें महिला की तुलना में पुरुष की अधिक केंद्रीय भूमिका होती है। भौतिक परिस्थितियों और सामाजिक संरचनाओं के कारण पुरुषों को अधिक अधिकार प्राप्त होते हैं और निर्णय लेने का अधिकार पुरुषों को अधिक मिला होता है। इस व्यवस्था में महिलाओं की स्थिति मुख्य, मुख्यतः गौण होती है।
सातवां, विवाह क्या है? तो विवाह एक शाब्दिक अर्थ है उद्रह, अर्थात वधु को वर के घर ले जाना। विवाह को परिभाषित करते हुए लूसी मेयर लिखते हैं, विवाह की परिभाषा यह है कि वह स्त्री पुरुष का ऐसा योग है जिससे स्त्री से जन्मा बच्चा माता पिता की वैध संतान माना जाए। आठवां क्वेश्चन है लघु उत्तरीय का, समाज की विशेषताओं की व्याख्या करें। तो इसका निम्नलिखित विशेषता है, पहला है समाज अमूर्त है, तो इसको देख लीजिए बच्चों इसका डिटेल। दूसरा है पारस्परिक निर्भरता, मतलब समाज में पारस्परिक निर्भरता होती है। तीसरा है समाज संबंधों की व्यवस्था है, समाज में क्या है, आपसी संबंध का एक व्यवस्था है, जैसे माता पिता, चचा चाची, दोस्त, ये सब आपसी संबंध की व्यवस्था समाज में होती है। चौथा है समाज का एक मनोवैज्ञानिक आधार है, मतलब इसमें समाज में आपस में आदमी मिलजुल के रहता है, द्वेष मैत्री ये सब चलता है, ये सब समाज में। बाकी इसका आप डिटेल देख लीजिए बच्चों। नौवां है समाजशास्त्र का अध्ययन क्षेत्र की व्याख्या करें। तो समाजशास्त्र के अध्ययन क्षेत्र को लेकर विद्वानों में मतभेद है। अनेक समाजशास्त्रियों द्वारा भिन्न भिन्न मत व्यक्त किए गए हैं, जिसे प्रमुख रूप से दो श्रेणियों में विभाजित किया जाता है, स्वरूप रूपात्मक संप्रदाय और दूसरा समन्वयात्मक संप्रदाय के रूप में। दसवां नंबर क्वेश्चन है समाजशास्त्र एवं राजनीति शास्त्र में पारस्परिक संबंध क्या है? तो समाजशास्त्र संपूर्ण समाज और सामाजिक व्यवस्था का शास्त्र है। यह व्यक्तियों के समूह के रूप में समाज तथा व्यक्ति के सभी प्रकार के संबंधों का अध्ययन करता है। राजनीति विज्ञान का अध्ययन विषय राज्य भी एवं समाज का ही एक अंग है और राज्य एक राजनीतिक संस्था होने के साथ साथ सामाजिक संस्था भी है। विद्वान रेटजर हॉफर ने ठीक ही कहा है कि राज्य अपने अपने विकास के प्रारंभिक चरणों में तो एक सामाजिक संस्था ही थी, अतः राजनीतिक विज्ञान और समाजशास्त्र एक दूसरे से घनिष्ठ रूप से संबंधित हैं। तो यहाँ देख सकते हैं इसका पहला पॉइंट है समाजशास्त्र राजनीतिक शास्त्र के आधार के रूप में, तो इसका डिटेल देख लीजिएगा बच्चों। दूसरा इसका पॉइंट है राजनीतिक विज्ञान की समाजशास्त्र को देन के रूप में। तीसरा है उद्रव के आधार पर संबंध। आंसर थोड़ा लंबा है। चौथा है अध्ययन वस्तु के आधार पर संबंध। पांचवा है चिंतकों एवं सिद्धांतों के आधार पर संबंध। और आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन है संस्कृति के प्रकार को उजागर करें। तो संस्कृति के दो प्रकार हैं, भौतिक संस्कृति और अभौतिक संस्कृति। भौतिक संस्कृति हो गया जैसे कागज, पंखे, कूलर, फ्रिज, बल्ब, ये सब भौतिक संस्कृति में आ जाएंगे। और अभौतिक संस्कृति में आ गया मनोवृत्ति, ज्ञान, साहित्य, भाषा, संगीत, धर्म, नैतिकता, ये सब अभौतिक संस्कृति में आ जाएंगे।
बारह है, समाजीकरण के स्तर क्या है? तो समाजीकरण एक प्रक्रिया और प्रक्रिया निरंतर चलने वाली क्रिया है। समाजीकरण की प्रक्रिया भी बाल्यावस्था से आरंभ होकर मृत्यु तक निरंतर चलने वाली एक घटना है। नवजात शिशु को सामाजिक प्रणाली के रूप में परिवर्तन करने में अनेक स्तर होते हैं। ये स्तर विभिन्न आयु खंडों में विभक्त रहते हैं। तो ये चरण है जो बांटा गया है, मौखिक अवस्था में, शैशव अवस्था में, अंतर्निहित अवस्था या तादत्मीकरण के अवस्था में, फिर है किशोरा अवस्था। तेरह नंबर क्वेश्चन है, वर्ग की धारणा पर प्रकाश डालिए। बच्चों इसका आंसर आप लोग देख लीजिएगा, थोड़ा सा लंबा है। तेरह नंबर क्वेश्चन है, वर्ग का तात्पर्य उन व्यक्तियों के समूह से होता है जिसकी किसी समाज में समान स्थिति होती है। जब समाज में कुछ लोगों में एक समान समानता होने के कारण उनकी स्थिति में समानता होती है तो इन समान स्थिति प्राप्त व्यक्तियों के समूह को वर्ग कहते हैं। तो इसको आप लोग देख लीजिए बच्चों। मैकाइवर और फेज के अनुसार एक सामाजिक वर्ग एक समुदाय का कोई भी हिस्सा या भाग है जो सामाजिक स्थिति के आधार पर अन्य लोगों में विभक्त किया जा सके। तो वर्ग की जो धारणा है, यहाँ से यहाँ तक दो लाइन लिख के मतलब कहते हैं तक, और उसके बाद ये परिभाषा भी आप लिखिएगा तो आपका नंबर मिल जाएगा। चौदह नंबर क्वेश्चन है, श्रम विभाजन के कारणों का विश्लेषण करें। तो दुर्खिम और मार्क मार्क्स ने श्रम विभाजन के अनेक कारण बताए हैं। तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं, इसको आप लोग एक बार नोट मतलब देख लीजिए बढ़िया से। फिर हम लोग खंड ग में आते हैं, जाति की विशेषताओं का उल्लेख करें। तो जाति की विशेषता निम्नलिखित है, जाति जन्म पर आधारित होती है। दूसरा पॉइंट है, जाति का अपना परंपरागत व्यवसाय होता है, जाति अस्थायी होती है, ऊंच नीच की भावना होती है, मानसिक सुरक्षा प्रदान करना होता है, विवाह संबंधी प्रतिबंध होता है। सातवां है, समाज का खंडनात्मक विभाजन होता है। जी एस घुरिये ने जाति व्यवस्था की छह विशेषताओं का उल्लेख किया जो इस प्रकार: समाज का खंडनात्मक विभाजन, समा, सामाजिक सशक्तिकरण, भोजन एवं सामाजिक सहवास पर प्रतिबंध, विभिन्न जातियों की सामाजिक एवं धार्मिक नियोक्ताएं तथा विशेषाधिकार, पेशे के के अप्रतिबंधित चुनाव का अभाव, विवाह संबंधी प्रतिबंध। सोलह नंबर क्वेश्चन था, परंपरा की अवधारणा को उजागर करें। तो आप लोग देख सकते हैं, इसको देख लीजिए, ये परंपरा की अवधारणा को उजागर का आंसर है।
फिर है यहाँ परिभाषा है, जी जिन्सबर्ग के शब्दों में परंपरा का अर्थ उन सभी विचारों, आदतों और प्रथाओं का योग है जो व्यक्तियों के एक समुदाय का होता है और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित होता रहता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक समूह या द्वितीय समूह में अंतर स्पष्ट करें। तो इसमें निम्नलिखित अंतर है, प्राथमिक समूह नैतिकता और मानव आत्मा पर आधारित है, जबकि द्वितीय समूह का आधार नियम और कानून होते हैं। दूसरा है, प्राथमिक समूह प्रायः गांवों में पाए जाते हैं, द्वितीय समूह प्रायः नगरों में पाई जाती है। इस तरह करके अंतर है बच्चों, इक्कीस अंतर हम बताए हैं, धीरे धीरे हम बढ़ा रहे हैं, आप लोग देख लीजिएगा वीडियो रोक रोक के। चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, चौबीस अंतर है बच्चों। अब अठारह है, परिस्थिति क्या है, इसकी प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करें। तो इटा इटालियन एवं मेरिल के अनुसार, इलियट के सॉरी इलियट एवं मे, मेरिल मेरिल के अनुसार, तो इलियट जी का कहना है कि परिस्थिति व्यक्ति का वह पद है जो किसी समूह में अपने लिंग, आयु, परिवार, वर्ग, व्यवसाय, विवाह अथवा प्रयासों आदि कारण प्राप्त करता है। परिस्थिति की विशेषता है, पहला है विशेषता, दूसरा विशेषता है, तीसरा है, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौ विशेषता है बच्चों, आप पांच भी लिखिएगा तो चलेगा। और लास्ट क्वेश्चन है, सामाजिक नियंत्रण के प्रमुख अभिकरणों और साधनों की व्याख्या करें। तो सामाजिक नियंत्रण से तात्पर्य है कि समाज को सही दिशा में ले जाने के लिए कुछ नियमों को का बनाए जाते हैं। इन नियमों की रक्षा करना ही सामाजिक नियंत्रण है। इसके अनेक साधन, पहला है परिवार, दूसरा है आपका शिक्षा, तीसरा है नैतिकता, चौथा धर्म, पांचवा राज्य। तो बच्चों मैंने थोड़ा सा वीडियो लंबा ना हो जाए इसलिए जल्दी जल्दी आप लोगों को आंसर दिखा दिया है। बाकी आप इसका जो पीडीएफ फॉर्मेट है वो अगर आप क्रोम में जाकर D R G P eighty two dot B L O G S P O T blogspot dot com लिख कर सर्च मारिएगा तो आपको ये नोट्स वहाँ पीडीएफ में मिल जाएगा। और अगर नहीं मिलता है तो सबसे नीचे हम सरक कर आ जाएंगे, वहाँ पर क्लास इलेवेंथ मॉडल क्वेश्चन करके लिखा होगा या क्लास इलेवेंथ लिखा होगा, उसमें आपको मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, बाय बाय।